है तो हम देखेंगे इस ट्रक्ष्रों बजट होता क्या है ठीक है तो बजट के अंदर दो पार्ट होते हैं एक होता है बजट रेशिप्ट और एक बजट एक्सपेंडिचर नामचे पचलला रेशिप्ट का मतलब क्या हो गया इंकम गवर्मेंट की जहां से भी इंकम होंगी सारे की सारे क्या होगी बजट रेशिप्ट और जहां जहां पर सरकार पैसा खर्च करतेगी एक्सपेंडिचर होगी यह तनी पास समझा गई अच्छा ठीक है बजट रेशिप्ट को हम इसको भी दो पार्ट में डिवाइड करते हैं पहली बाद तो बजट रेशिप्ट की गोवर्मेंट ड्यूरिंग एक साल के अंदर एस्टीमेटिड मनी रिसिप्ट की मलब एस्टीमेट करा जाता ना क्योंकि हम अगामी वर्स करते कल हमने पढ़ा था ना कि हम नेक्स्ट यर में पैसा कितना कमाएं यह कंफर्म नहीं है इतना आएगा यह आएगा तो एस्टीम इन रिसिप्ट एक होता है कैपेट रिसिप्ट जहां चे समझना रिवन रिसिप्ट क्या होती है यह वह इंकम होती है कि सरकार पैसा तो कमा लेगी और उसकी लैबलिटी नहीं बनेगी लैबलिटी नहीं बढ़ेगी मना कोई उधारी नहीं हो एक ऐसी इंकम जिससी इंकम हो करने के बाद सरकार की कोई भी लाइबलिटी नहीं बनेगी नहीं सरकार की एसेट्स घटेगी जैसे टेक्स होता है सरकार ने हम से टेक्स ले लिए तो सरकार की इंकम हो गई तो सरकार ने टेक्स लेती है तो सरकार को कुछ देना पड़ेगा क्या नहीं देना पड़ेगा को ल झाल टोगे कैपिटल रिसिट क्या हो जाएका इसमें हमने पढ़ा कि इसमें लायबिरिटी बंती नीए से लाइबिरीटी और सरकार के कुछ ना कुछ असेट भी घट जाएगी जैसे मान के चलो सरकार ने कुस्स रेल्वेज़् दिमान बेचने से क्या होगा सरकार के असे चापट करipping लिए टबारते चैना सेनोन ली अमान के चलो लिए क्या होगी वो सचे की हो इंकम और हमारी हमारी पर जिसे हमारी में और यह यह लहां गया हो है तो क्या हो जाएगा तो वह क्या हो जाएगा सबसे पहले हम पढ़एंगे लोगों ने पढ़ी लिए अब रिवन रिसीप्ट तेक्स रिसिप्ट और एक नन टेक्स टेक्स क्या होता है compulsory payment होती है तुर्णबर्मेंट को कौन कारेगा household करेंगे फॉर्म करेगी या फिर कोई अधर और इसकी डेफिनिशन के साफ से ना तो को लियाबिलिटी क्रेट होगी ना ही सरकार की कोई आसेट्स समझ लेयो हम सरकार से वापिस कुछ नहीं मांग सकते अब टेक्स को हम तीन अलग अलग पाइट में डिवाटा कराते हैं एक यह एक यह और एक यह तो सबसे पहला था प्रोग्रेशिव और एक्रेश्य प्रोग्रेश्व टेक्स कोन सा होता है रेक्स इंक्रीज मैं जब आये बढ़ेगी तो tax भी बढ़ता चला जाएगा जैसे कि हमारे जिसके इंदर tax का slap क्या है कि अगर तुम 5 लाग तक कमाते सोला ना तो को tax नहीं है 5 लाग से 7.5 लाग वालों को 10% tax जिना पड़ेगा तुमारे income 7.5 लाग से 10 लाग तक है तो साड़े 12% tax जिना पड़ेगा जैसे इंकम बढ़ती जले जाएगी tax का rate बढ़ता चला जाएगा तो यह क्या हो गया progressive tax regressive क्या है इसमे rate of tax remains same तुमारा चाहे income कितनी भी हो टेक्स तुमारे लिए सब का सब सेम ही रहेगा चाहे तुमारे income एक लाग रुपए हो साला ना चाहे तुमारे इंकम करोड रुपए अब कुल बिला है कि tax कौन साथी कर यह यह वाला आ ठीक है इसका सबसे बड़े नुकसान यह होता है जो नीचे वाला है कि बढ़र इसका गरीब तो बड़ा नुपसान पड़ता है क्यों एक करोड दो कमा रहा है अगर उसने दस परसेंट अगर उसने दे दिया तो उसने एक हजार का सोथ बहुत फरक पड़ जाएगा इसलिए हमें कौन से हमें से कौन सी टेक्स अपनाना चाहिए इसके अंदर इस पर जो है कि अमीरों पर ज्यादा बड़न पड़ता है फिर आएगा वह वैल्यू एडिट टेक्स जब भी कोई उत्पादक कोई भी चीज बनाता है तो क्या करता है किसी भी रो मेट्रिल की वैल् यह मनें ज लटक्डिक्टी की और उसको में बना के कोई चेर मना दी है मार लो आधर थीक्षünden रोप्यक्व करति हैं डर अर्मनें वीसा एंकितना है कितने रुप्य का सो रुप्य तो हमने मैं कितनी वैइल्यू ड़ित तो यह मान के चलो तुम पड़न लिया है कि वहुआ कर देते रेजिटर तुमने बना दिया उससे 200 रुपे गा तुमने इसकी कीमत बढ़ा दी जो तुम कीमत बढ़ाओगे वह कीमत बढ़ाने पर तुम्हें टैक्स देना पड़ेगा इंडारेक्ट टैक्स इंपोज्ड वैल्यू एडिड जिस भी चीज़ की तुम कीमत को बढ़ाओगे उसके ओपर तुम पर एक टैक्स लगा दिया जाएगा इंपोज्ड मनले तुम्हें बताता ना कोई चीज तुम पर थोब दिया दिम्हें दिना पड़ेगा जैसे तुमने किसी भी चीज़ की वैल्यू एडड करी मतलब उसको तुम्हें टैक्स देना पड़ बात है है ना ज्यसे दर्व कोई चीज समान बेचसे क्या हुता है वेट के साफिक। लगता है तो क्या फिक क्या होगि क्या है नौन हो जिसके ओपर ठेश्म गणा जा गा उसी के ओपर फैनल बड़न पढ़ेगा उसी को टेक्स पेकरना पढ़ेगा जैसे कि इंकम टेक्स अगर तुम सी और बंदे उसको ट्रानस्फर नी नी कर सकते वह तुमारी इंकम से यही टैक्स कटेगा समझें यह क्या हो गया तुम्हारा डारेक्स सिंपल डेपनेशन इंडारेक्ट टेक्स क्या हो गया ओन हूज इनीशियल बड़न जिसके ओपर तुम्हें बड़न डाला था वाट सक्षिस इन सिफ्टिंग दबड़न टू अनदर पर उसने क्या करा अपना पूचना तो अरुसर लाइगा नॉन टेक्स कृसिप्ट कर दिया एक बंदे से दूसरे बंदे के तरह इसमें कूछना तो बताऊ हो कि औकừng हरगे नॉन टेक्स्ट क्या होता है टेक्स मैं क्कृण्ट करना इसके बदल नहीं निलेंगे रिशिप्ट क्या हो गया भी कहा होगी उसम क्या कहेंगे ओनius अंभ पांव पांबूने में पढ़ा क्या क्या और पिए चीन होता की अधर दैक्सट आधर होते है तो ëlगत आधर्ड हेंने हुँगी होती आदेफी में हम एंवारे सामने होती है वी स्वाइन अटी स्टे पिजेशले इंकम फ्रॉम पॉब्लिक इंटरप्राइज इंकम फ्रॉम इस्पेक्ट्रम और ग्रांड डॉनेशन ये कितनी सारी चीज़ होगे भाई साथ हो गई ना साथ होगे तो सबसे वहली फीज क्या होती है फीज़ा पेमेंट टो गॉवर्मेंट फ्रॉम सर्विचिस भीए हम तो गया तुम आले तरीके से पीस हो गई ठीक है फाइन क्या होता है पेमेंट आर मेट फॉर पनिस्मेंट तुमने कोई भी गलत काम कर दिया तो उसके लिए गौवर्मेंट तुम पर पनिस्मेंट करेगी जैसे कि तुम मालों बाइक से जा रहे हो वही वाला हुग या कि हल हुग कि हो ही नहीं कोई वो बंदाच लागएंगा है को उत्रादीगारि जो भी स्कांव होता दोऀमालिक तक यह उसका कोई बेता नहीज है या किसी को वेलिगिली डाघ्र दॉकुइमेंट में लिखने वोला कि मेरा अत्रादीगा रहे हैte मेरे बादी मेरी इसभाड़ी इस इंकरीज इस जब भी भी क्या होगा भाइ गौश्मन किसी भी एरिया में पैसलीटी जादा देगी अच्छी सड़के पिर आएगा income from public enterprises अब कुछ government के भी अपने कुछ के विजनस होते हैं जैसे कि इंडियन डेलवे है भेल है और तुम्हारा इंडियन ओयल हो गई इन सब के थुरू भी गवर्मेंट पैसा कमाती है सिंपल इसमें इतने लिखना है income from the sale of spectrum like 2G and 3G 4G और 5G ठीके जितने भी स्पेक्ट्रम हां पढ़ चुके इसको इसको स्पेक्ट्रम जितने भी ओटे 2G 3G 4G 5G गवर्मेंट क्या करती है इनकी निला में करती है जो भी कंपनी होगी यह से एटल जी हो वोड़ा वो क्या करेगी वो एक बहुत बड़ा एमाउंट होता है जो गल्मेंट को पेंकर और रेगूलर इंटरवल को पेंकर रहते तो गान की बहुत कुछ दान में दे दिया जैसे कि भारत ने नेपाल को डोनेशन दीती ठीक है तो भाई यह होगे तुम्हारी नोन टेक्स रिसिप्ट हकाप